हम लोग क्या पढ़ चुके हैं? अभी तक हम लोगों ने डिस्कस किया कंडक्टिंग सिस्टम ऑफ हार्ट के बारे में, है ना। हम लोगों ने देखा कि भाई किस तरह से हार्ट ब्लड पहुंचाता है और हार्ट का स्ट्रक्चर देखा, चार चैम्बर्स पढ़े इसमें, right atrium, left atrium, right ventricle, left ventricle, ये सब चीज़ें डिस्कस की थी। Pulmonary valve, aortic valve, tricuspid, bicuspid, ठीक। और क्या पढ़ा? ये नोड्स के बारे में बात, बात की थी हमने कि साइनो आर्टेरियल नोड का क्या काम होता है, इट जनरेट्स इम्पल्सेस। और आर्ट्रियो वेंट्रिकुलर नोड यानी कि एवी नोड का क्या काम होता है, रिसीव करता है इम्पल्सेस कहाँ से, साइनो आर्टेरियल नोड से, ठीक है। साइनो आर्टेरियल नोड से ये रिसीव करता है इम्पल्सेस को और फिर आगे कहाँ भेजता है, एवी नोड से इम्पल्सेस कहाँ जाते हैं बताओ, एवी बंडल, जिसे बंडल ऑफ हिस भी बोलते हैं। एक सेकंड रुकना जरा, there, there is some issue with Gauri. तो ये सब हम लोग डिस्कस कर चुके थे, इसी वजह से मैंने बताया था आपको कि साइनो आर्टेरियल नोड को क्या बोलते हैं हम लोग, pacemaker of the heart, right. Cardiac cycle के बारे में डिस्कस किया था, समझ आ गया था सभी को कार्डियक साइकिल? कोई डाउट है तो बताओ। मैंने बताया था joint diastole, auricular systole, ventricular systole. Joint diastole कितना होता है, 0.4 second, auricular systole 0.1 second, ventricular systole 0.3 second. और एक चीज़ बताई थी, जिस समय पर आर्ट्री, आर्ट्रियम सिस्टोलिक पे है उसी समय पर वेंट्रिकल्स क्या है, डायस्टॉल कर रहे हैं, और जिस समय पर वेंट्रिकुलर सिस्टोल चल रहा है उसी समय पर आर्ट्रिकुलर डायस्टॉल भी चल रहा है। ओके, ध्यान दो, दो वॉइस सुनते हैं हम लोग, अक्सर सुनते हैं, क्या बोलता है, लब डब, है ना। वो जो बॉलीवुड फिल्मों में जैसा बताते हैं वैसा साउंड आ, नहीं आता है हार्ट का, धक धक करने लगा नहीं होता है, ठीक है। इट्स लब डब। क्या होता है, लब डब। ये लब डब की साउंड कब आती है भैया? ये लब डब की साउंड तब आती है, हमने पढ़ा कि यहाँ पर और यहाँ पर, यानी कि राइट आर्ट्रियम और लेफ्ट आर्ट्रियम, यहाँ पर ब्लड आता है and these chambers get filled. फिर कौन से वॉल्व खुलते हैं, आप लोग जल्दी बताओ कौन से वॉल्व खुलते हैं यहाँ पर?
Right, bicuspid and tricuspid. फिर सारा ब्लड कहाँ पहुँचता है? राइट आर्ट्रियम से राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट आर्ट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल। ओके, अच्छा, फिर क्या होता है जब ब्लड यहाँ पर पहुँच गया है नीचे वाले चैम्बर्स में, तब आप बोलते हो कि ये जो वॉल्व्स हैं ये, ये, ये क्या हो जाते हैं, क्लोज्ड हो जाते हैं। कौन से? ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व्स दोनों क्लोज हो जाते हैं। जब दरवाजे बंद होते हैं, यानी कि जब ये वॉल्व्स क्लोज्ड होते हैं, तब एक साउंड आती है जिसे बोलते हो आप लब। समझ आया? कभी भी दरवाजे के खुलने पर आवाज़ नहीं आती, यानी कि कभी भी इन वॉल्व्स के खुलने पर आवाज़ नहीं आती है, इन वॉल्व्स के बंद होने पर आवाज़ आती है। और वो आवाज़ कैसी होती है? लब, सिर्फ लब। यानी कि ट्राइकस्पिड वॉल्व और बाइकस्पिड वॉल्व जब क्लोज होते हैं तो आवाज़ कैसी आती है? लब। और जब दो वॉल्व और होते हैं, राइट, सेमीलूनर वॉल्व बोले थे हमने, सेमीलूनर वॉल्व कौन से होते हैं बताओ ज़रा? वेरी गुड। पल्मोनरी वॉल्व होता है सम यहाँ पर जहाँ से ब्लड लंग्स में जाता है। एओर्टिक वॉल्व होता है यहाँ पर, ठीक है। या बोलो शिवानी, एम आई ऑडिबल? आवाज़ आ रही है सभी को? अगर मेरी आवाज़ नहीं आ रही है तो रिजॉइन करो। आवाज़ आ रही है? हेलो गौरी, आवाज़ आ रही है? ऑडिबल? ठीक है। तो यहाँ मैंने आपको अभी तक ये बताया कि ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व जब क्लोज हो जाते हैं तो एक आवाज़ आती है जिसे बोलते हैं लब। और जब पल्मोनरी वॉल्व और ऑर्टिक वॉल्व क्लोज होते हैं, यहाँ भी वॉल्व क्लोज होते हैं, ओपन कभी मत लिख देना, तो आवाज़ कैसी आती है? डब। और यही दो साउंड होती है हमारी, लब और डब। मैंने बताया था ये पूरा कार्डियक साइकिल कितने सेकंड में हो जाता है, जिसमें जीरो जॉइंट डायस्टॉल होता है 0.4 सेकंड, आर्टिकुलर सिस्टॉल होता है 0.1 सेकंड और वेंट्रिकुलर सिस्टॉल होता है 0.3 सेकंड, राइट। हमारे हार्ट को एक क्वेश्चन पूछते हैं आपको, हमारा जो हार्ट होता है वो उसको बोलते हैं मायोजेनिक हार्ट, ठीक है। हमारे हार्ट को मायोजेनिक क्यों कहा जाता है अगर आपसे पूछे कोई, तो आपका आंसर होना चाहिए क्योंकि ये ओरिजिनेट हो अपने आप हमारे, हमने पढ़ा था लास्ट क्लास में कि साइनो आर्टेरियल नोड्स जो होते हैं वो जनरेट करते हैं इम्पल्सेस, कहीं से आ नहीं रहे हैं। तो our heart generate impulses by its own, इसीलिए हमारे हार्ट को क्या बोला जाता है, मायोजेनिक। चलो ये बता दिया है आपको कार्डियक साइकिल 0.8 सेकेंड। अब एक और बात बहुत ज़रूरी, ये कैलकुलेशन पर थोड़ा सा ध्यान देना। हार्ट रेट कितना होता है, मैंने लास्ट क्लास में शायद थोड़ा बहुत डिस्कस किया था कि हमारा हार्ट जो है वो 72 बीट्स पर मिनट लेता है। Is it clear? हमारा हार्ट 72 बीट्स पर मिनट लेता है। दक्ष समझ में आ रहा है? सौरभ ठीक है। तो एक, एक साइकिल में कितना, कितना एम एल वॉल्यूम, कितना वॉल्यूम ऑफ ब्लड ट्रांसपोर्ट हो रहा है, उसे आप बोलते हो स्ट्रोक वॉल्यूम। तो एक साइकिल में, एक साइकिल में कितना वॉल्यूम सर्कुलेट हो रहा है, 70 एम एल। अगर मैं इस 70 एम एल को एक साइकिल को मल्टीप्लाई कर दूं, मल्टीप्लाई कर दूं हार्ट रेट से, तो मुझे ये पता चल जाएगा कि क्या है कार्डियक आउटपुट, यानी कि हार्ट कितना आउटपुट देता है पर मिनट में। आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? यानी कि पूरे बॉडी पे कितना ब्लड है मुझे ये पता चल जाएगा अगर मैं स्ट्रोक वॉल्यूम को मल्टीप्लाई कर दूं हार्ट रेट से, राइट। तो स्ट्रोक वॉल्यूम कितना था, 70 एम एल होता है, और हार्ट रेट कितना होता है, 72 बीट्स पर मिनट। इसको मल्टीप्लाई कर दिया जाता है तो समवेयर 5000 एम मिलीलीटर के आसपास आएगा, यानी कि 5 लीटर ब्लड होता है अप्रॉक्स आपकी बॉडी में, और वो हर मिनट सर्कुलेट होता है। पाँच मिनट, पाँच लीटर ब्लड पर मिनट सर्कुलेट हो रहा है पर मिनट, ठीक है। वन मोर थिंग, आप सुनते हो कि बीपी के बारे में, blood pressure, blood moves with pressure. क्यों भैया इस प्रेशर की ज़रूरत क्यों है? एक बात अगर मैं आपसे पूछूं, फॉर एग्जांपल ये है हेड किसी भी ह्यूमन का और ये है लेग्स, ठीक है। तो आप बोलोगे कि भाई हेड से लेग तक इजीली, ये लेग्स हैं तो इजीली नीचे की तरफ क्या जा सकता है, ब्लड। क्यों? There is a force work and which is gravity. लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं ऊपर कैसे ब्लड जा रहा है, तो उसके पीछे रीज़न कौन है, ब्लड प्रेशर, और which is created by heart. इसका कोई, कोई नॉर्मल वैल्यू तो होता होगा, सुन देखा होगा आप लोगों ने, क्या देखा होगा, स्फिग्मोमैनोमीटर देखा है क्या? स्फिग्मोमैनोमीटर और स्टेथोस्कोप की मदद से हम लोग, ये दोनों चीज़ें लगती हैं, स्फिग्मोमैनोमीटर और स्टेथोस्कोप की मदद से हम लोग क्या मेज़र करते हैं, ब्लड प्रेशर मेज़र करते हैं। लेकिन ब्लड प्रेशर मेज़र करने के लिए मुझे नॉर्मल वैल्यू का पता होना ज़रूरी है कि अगर हार्ट नॉर्मली बीट कर रहा है, ठीक है, नॉर्मल केस में कितना वैल्यू, कितना बीपी होता होगा। तो आई होप, आई थिंक आपको पता है वन ट्वेंटी बाई एटी कितना होता है, one twenty by eighty systolic और डायस्टोलिक। सिस्टोलिक और डायस्टोलिक का मतलब कौन बताएगा मुझे? हम्म, सिस्टोलिक और डायस्टोलिक का ब्लड, अ, मतलब कौन बता रहा है? क्या होता है सिस्टोल और क्या होता है डायस्टोलिक? राइट। अब एक बच्चे ने क्वेश्चन पूछा है, प्रीति। अब ये कौन सी वाली प्रीति है? आई थिंक प्रीति है या प्रीति सिंह ने क्वेश्चन पूछा है, किसका क्वेश्चन है ये? हम्म, और ठीक है, तो प्रीति सुनो, इतना ज़्यादा ब्लड हम डोनेट नहीं करते हैं कि हमारे पाँच लीटर अगर ब्लड है ना, तो पाउचेस देखे हैं ब्लड के, उस वो कितने कितने एम एल के होते हैं, टू हंड्रेड एम एल के आसपास होते हैं, समझ रहे हो, to fifty M L blood donate कर रहे हैं। तो इ-, इससे हमें कुछ असर पड़ेगा क्या? नहीं, that you will regenerate in two days, दो, दो दिन बाद आप दो, दोबारा जनरेट कर लोगे, नहीं कोई फर्क नहीं पड़ेगा, राइट। तो ये बता दिया हार्ट के साउंड्स के बारे में, लब और डब। एक और चीज़, ECG, किसके बारे में बात कर रहे हैं हम? ECG. ECG के बारे में एक फनी चीज़ है, थोड़ा सा सुनो। सबसे पहले who was father of ECG? Einthoven. Einthoven नाम के एक साइंटिस्ट थे, who was father of ECG. Not important, याद रखना चाहो तो भी ठीक है, नहीं भी रखना चाहो तो ठीक है। ECG क्या कहता है? फनी थिंग मैं जो बता रहा था आपको, ये देखकर क्या लगता है? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। ग्राफ सुनते ही क्या आता है? मतलब कभी किसी ने ECG की रिपोर्ट देखी है क्या? बहुत लंबी सी रिपोर्ट होती है, लॉन्ग एंड स्लिम रिपोर्ट। कभी कोई ECG की रिपोर्ट देखी हो? काफी लंबी सी रिपोर्ट होती है, लिस्ट टाइप होती है। हाँ, वेव्स बनी होती है ऐसी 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 वेव्स बनी होती है ना। अच्छा, तो यहाँ पर देखो, आइडियली तो भाई नाम सुन के कि वो ऐसा लगता है कि हमें इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ जो होगी वो मशीन होगी, मशीन होगी या रिपोर्ट होगी?
सुन के क्या लगता है कि इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ मशीन है या रिपोर्ट है? बताओ। ग्राफ, अरे ग्राफ, ग्राफ कोई मशीन हो सकती है क्या? सुनो सुनो सुनो, दो चीजें हैं। वो मशीन जो ECG मेजर करती है उसको बोलते हो आप इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, मैं ये बताना चाहता हूँ। और वो जो रिपोर्ट आती है उसको बोलते हैं इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। यहाँ पर चेंज है, ठीक है। बच्चे क्या करते हैं, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम किसका नाम ले देते हैं? मशीन का नाम है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। नहीं, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम उस रिपोर्ट का नाम है जो वो लंबी ऐसी शीट से निकल कर आती है जिसमें आप देखोगे इस तरह से, इस तरह से वेव्स बने हुए होंगे, ठीक है। तो उसको क्या बोलते हो आप? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, राइट, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। और इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ क्या है? वो मशीन है। यहाँ पर जो वेव्स नजर आ रहे हैं मुझे, जैसे यहाँ देखो इसी तरह के वेव्स होते हैं। ये, ये करते वक्त हम लोग क्या करते हैं, ट्रायंगुलर पैटर्न में वो लीड्स देखे हैं, जब भी किसी का ECG करना होता है तो तीन लीड्स लगा दिए जाते हैं। कहाँ कहाँ पर? एक तो राइट रिस्ट में, ठीक है, लेफ्ट रिस्ट में और लेफ्ट एंकल में। Clear? Right wrist, left wrist और लेफ्ट एंकल। क्लियर? अब मुझे देखो, मुझे ये मेजर करना है कि हार्ट के जो मैंने बताया कार्डियक साइकिल प्रॉपर वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है, इसको मेजर करने के लिए जो, अ, आप देखो मेथड है वो क्या है, ECG है। समझ आया? ओके, तो इसमें इसके लिए करते क्या है हम लोग, राइट रिस्ट पर, राइट मतलब राइट हाथ जो है, रिस्ट, रिस्ट समझते हो ना आप लोग, कलाई, रिस्ट वॉच बोलते हैं जैसे। लेफ्ट रिस्ट पर दोनों जगह हमने क्या लगा दिया है, एक लीड लगा देते हैं ऐसे गोल सा। लेफ्ट एंकल, एंकल पता है क्या होता है, कहाँ होता है एंकल? ये लड़कियों को पता होना चाहिए। एंकलेट्स क्या होती है? पायल, पायल को एंकलेट्स बोला जाता है। तो लेफ्ट एंकल में क्या करते हैं हम, एक तीसरी वाली लीड लगा देते हैं। ओके, अब यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें हम मेज़र कर सकते हैं। देखो, एक वेव होती है, ये ध्यान से देखो, एक वेव है ये पी वेव, चार पांच वेव दिखेंगे आपको यहाँ पर, एक P Q R S T. तो ये चार पांच वेव नहीं है, ठीक है, ये वेव सिर्फ और सिर्फ तीन ही होती है। मतलब इसका नाम है पी क्यू वेव, ठीक है, इसका नाम है पी क्यू वेव। एक वेव होती है क्यू आर एस वेव और एक वेव होती है last S T wave. Clear? कौन कौन सी तीन वेव होती हैं पता चला? बताओ जरा। पहली wave P Q wave, Q R S, S T. Easy. अच्छा सुनो, पी क्यू वेव कब बनेगा? कार्डियक साइकिल अगर आपको क्लियर है तो पी क्यू वेव कब बनेगा? पी क्यू वेव तब बनेगा जब सबसे पहली चीज होगी जब आर्ट्रियल सिस्टोल होगा, हम्म, यानी कि आर्ट्रियल कॉन्ट्रैक्शन होगा तो पी क्यू वेव बनेगा। अब मान लो, मान लो क्या हुआ, आर्ट्रियम जो है वो कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं कर रहे। Shivani, is it audible? Shivani audible है? सुन सकते हो आप मुझे? शिवानी, चलो देखो, तो मैंने ये बताया आपको। अब मान लो कोई एक ऐसा पर्सन है जिसका आर्ट्रियम कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं कर रहा है। अगर आर्ट्रियम कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर रहा है तो उसकी पी क्यू वेव कैसी आएगी? बनेगी नहीं, है ना? ओके, या कम कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है तो कम हाइट होगी, है ना? तो इससे क्या स्पेक्यूलेट कर सकता हूं मैं? स्पेक्यूलेशन क्या होगा मेरा, अंदाजा क्या होगा, क्या अंदाजा लगाया जा सकता है कि लेफ्ट और राइट आर्ट्रियम में कुछ ना कुछ दिक्कत है। समझे आप? रीड करना उस रिपोर्ट को। Next is Q R S wave, next is Q R S wave. आ रही है, क्लियर है भाई? हाँ, ऑडिबल, विजिबल? मैं ये बता रहा था, देखो ECG के बारे में। ECG कहाँ से आप गायब हो गए थे ये बताओ, कहाँ से लास्ट चीज क्या सुनी थी? हम्म, उसके बाद मैंने बताया आपको कि तीन वेव्स होती हैं। एक वो वेव होती है पी क्यू वेव, एक होती है क्यू आर एस वेव, एक वेव होती है एस टी वेव। ठीक है, ये बताया। पी क्यू वेव क्यों जनरेट होती है? P Q wave generate होती है because of atrial systole. Atrial systole क्या होता है आपको पता है? आर्ट्रियम जो ऊपर के जो चैम्बर्स होते हैं जब वो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो उसको बोलते हो आर्ट्रियल सिस्टोल। तो जब आर्ट्रियम ऊपर वाले दोनों आर्ट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करेंगे साथ में, तब आप बोलोगे ये हो रहा है आर्ट्रियल सिस्टोल। क्यूआरएस वेव कब होता है? क्यूआरएस वेव तब होता है जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल हो। क्या हो? Ventricular systole. Ventricular systole का मतलब जब वेंट्रिकल्स क्या करेंगे, कॉन्ट्रैक्ट या रिलैक्स?
कॉन्ट्रैक्ट कर। एस टी वेव कब आता है? एस टी वेव तब आता है, देखो छोटा सा वेव है, ये तब आता है जब जॉइंट डायस्टॉल हो। यही तीन चीजें पढ़ाई थी मैंने, जॉइंट डायस्टॉल होने पर एस टी वेव आता है। अब मैं बोल रहा हूं कि किसी वो बॉलीवुड फिल्मों में क्या हुआ, ECG पे लगा दिया शाहरुख खान को और उसकी वेव जा रही है ऐसे, क्या मतलब है उसका? क्या मतलब है उसका? शाहरुख खान मर गया, लेकिन एक बात बताओ, शाहरुख खान तो जिंदा होता है, फिर शाहरुख खान तो जिंदा है ना भाई, फिर उसकी वेव्स ऐसी है क्यों जा रही है? हम्म, ऐसा कैसे हो सकता है कि शाहरुख खान की हार्ट बीट ना करे? इतना कैसा? वो लोग क्या करते हैं मैं बताता हूँ, वो लोग क्या करते हैं सुनो, एक डेड बॉडी लाते हैं, शाहरुख खान का जो बेड होता है जिस हॉस्पिटल में उसको एडमिट किया है, जिसमें शूटिंग हो रही है, वहाँ एक डेड बॉडी लाते हैं और डेड बॉडी को भी कनेक्ट किया जाता है एक्चुअली उस ECG से। अब डेड बॉडी को अगर ECG से कनेक्ट करोगे तो क्या कोई वेव्स देगा वो? समझो, नहीं देगा। समझ आया? तो देखो, और कभी-कभी ऐसा भी तो होता है कई सारी वेव्स जो है वह ऐसा ऐसा झिलमिलाती हुई दिखती हैं, झिलमिलाती हुई दिखती हैं, है ना। जैसे अगर किसी ने थ्री इडियट्स देखी हो, थ्री इडियट्स देखी है किसी ने, तो थ्री इडियट्स में जब राजू र-, राजू रस्तोगी जब एडमिट होता है, वो छत से कूद जाता है, तब क्या होता है, जब उसको फोटो दिखाई जाती है उसकी बहन की, तो वो उसकी हार्ट बीट देखिए कैसे ऐसे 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 ऐसे, ऐसे जा रही होती है। याद आया कुछ? हाँ, फास्ट हो गई। फास्ट कैसे हो जाती है? अब क्या किया है उन्होंने, अब उन डायरेक्टर्स ने क्या किया है, ऐसे एक इंसान के बॉडी में लीड्स लगा दिए हैं, मतलब राइट रिस्ट, लेफ्ट रिस्ट और लेफ्ट एंकल पर लगा दिए, और क्या कर दिया, और उसको वो मशीन नहीं होती एक रनिंग मशीन, रनिंग मशीन पे दौड़ा दिया। तब क्या होगा, तब ये बहुत ज़्यादा स्पेक्यूलेट, बहुत ज़्यादा अल्टर करेगी कि नहीं करेगी? अगर कोई रनिंग कर रहा है तो फास्ट फास्ट करेगी नहीं? और हमें क्या लग रहा है, हमें लग रहा है कि वो राजू रस्तोगी पे लगा हुआ है। ठीक है, समझ आया ये कैसे चीज़ें चलती हैं? ओके नेक्स्ट, एक और चीज, अरे जब कोई दौड़ेगा तो फास्ट ही चलेगी ना, कि नहीं? फास्ट चलेगी कि नहीं चलेगी बताओ। हम्म, अब मैं एक चीज़ बता रहा हूँ आपको, एक कॉन्सेप्ट दिया हुआ है डबल सर्कुलेशन का, है ना। एक कॉन्सेप्ट है डबल सर्कुलेशन का, ये भी समझ लो, बहुत इजी है वैसे। हम क्या देखते हैं, ये देखो, ये है हमारा हार्ट। हार्ट से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है किसके थ्रू? लंग्स के थ्रू ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है हार्ट में, किसके थ्रू? ये हार्ट से ऑक्सीजनेटेड ब्लड फिर बॉडी में भी जा रहा है, किसके through? Aorta, arteries, capillaries, arterioles, कुछ भी बोल सकते हैं ना। यहाँ कई सारे वर्ड्स बताए थे मैंने। शुरुआत होता है एओर्टा से, फिर आर्टरीज बताया था, फिर क्या बताया था? आर्ट्रियोल्स, कैपिलरीज, है ना। Very good. अब, अब मैं क्या बोल रहा हूँ, बॉडी से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जाएगा हार्ट में, बॉडी से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जाएगा हार्ट में, बॉडी से डीऑक्सीजन किसके थ्रू? हाँ हाँ, वीन्स, वेन्यूल्स, कैपिलरीज और superior vena cava, inferior vena cava. तो मुझे, मुझे यहाँ पर दो तरह का सर्कुलेशन दिखता है। एक सर्कुलेशन है which is between heart and lungs, दिख रहा है कि नहीं? एक सर्कुलेशन है जो सिर्फ और सिर्फ हार्ट और लंग के बीच में है, ऐसा है, लंग से हार्ट, हार्ट से लंग, लंग से हार्ट, हार्ट से लंग, लंग से लंग से हार्ट, हार्ट से लंग, दिख रहा है कि नहीं? इसको क्या नाम दे दिया मैंने, क्योंकि लंग्स के लिए वर्ड यूज करते हैं हम, जैसे pulmonary artery, pulmonary valve, pulmonary vein, तो लंग्स के लिए पल्मोनरी, इसको क्या बोल दिया हमने? पल्मोनरी, पल्मोनरी सर्कुलेशन, राइट। अब वहीं अगर मैं देखूं, एक सर्कुलेशन और है which is in between heart and body, heart and body, इसको क्या नाम दिया? Systemic, systemic, systemic circulation, right, systemic circulation, है ना, सिस्टमिक सर्कुलेशन। और क्या बताया था? पल्मोनरी सर्कुलेशन, और दोनों मिलकर क्या बना रहा है? सिस्टमिक सर्कुलेशन और पल्मोनरी सर्कुलेशन।
अब समझ आया हार्ट का जो सर्कुलेशन है, ह्यूमन हार्ट का सर्कुलेशन है, उसे डबल सर्कुलेशन क्यों बोलते हैं? क्लियर? चलो डबल सर्कुलेशन समझ आ गया। देखो complete double circulation, systemic circulation और पल्मोनरी सर्कुलेशन, ठीक है। तो ये डबल सर्कुलेशन होने का क्या फ़ायदा है जो क्रोकोडाइल, एव्स और मैमल्स में मुझे देखने को मिलता है? कहाँ कहाँ? क्रोकोडाइल, एव्स और मैमल्स में देखने, इसमें क्या कोई ब्लड का मिक्सिंग होता है क्या? देखो डीऑक्सीजनेटेड अगर आप ब्लड देखो तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड अलग है और ऑक्सीजनेटेड ब्लड अलग है, तो there is no mixing of deoxygenated and oxygenated blood. वहीं अगर मैं बात करूं इनकम्प्लीट डबल सर्कुलेशन होता है in case of amphibian and reptiles, जहां पर मिक्स हो जाता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ऑक्सीजनेटेड ब्लड से इन कॉमन वेंट्रिकल। क्यों? क्योंकि उनका थ्री चैम्बर्ड हार्ट है। क्या है उनका? थ्री चैम्बर्ड हार्ट है। क्लियर है? ये बताई थी शायद मैंने बात आप लोग। ओके, मूविंग फॉरवर्ड। हाँ, इसी वजह से उनकी लाइफ स्पैन भी कम हो जाती है। वेरी गुड, आगे ध्यान देते हैं। कई सारी बातें आज अभी अभी हम लोग क्लियर क्लियर की, क्या क्या चीज़ें पढ़ी। मायोजेनिक हार्ट के बारे में बताया आपको। कार्डियक साइकिल में दो साउंड होती हैं, लब और डब। बताओ जल्दी, लब और डब का साउंड कब आता है? कुछ नहीं, अभी बच्चे बताएंगे, ये बताएगा सौरभ, बताएगा लब और डब का साउंड कब आता है। बेटा क्लोज होता है। तुम लोगों को ये मैंने बोला था ना, बच्चे गलती करते हैं, वही गलती कर रहा है। मैंने बोला है कि ये तुम गलत बोलते हो, फिर गलत बोल रहा है। क्या बोला था, क्लोज होते हैं या ओपन होते हैं? क्लोज होते हैं, हाँ। तो बताओ अब दोबारा, लब की साउंड कब आती है और डब की साउंड कब आती है? ये कौन सा वॉल्व है भाई? ऐसा तो कुछ नहीं पढ़ा है मैंने। पल्मोनरी वॉल्व और ऑर्टिक वॉल्व, तब डब की साउंड आती। ओके ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट मैंने बताया कि किस तरह से आप क्या निकालोगे, किस तरह से ये कार्डियक आउटपुट, कार्डियक आउटपुट निकाल लोगे, इजी है।
ठीक है, तो ये आपको निकालने का दो नंबर का क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ये टू मार्क क्वेश्चन है ये, ठीक है, ध्यान रखना। बीपी याद रखना नॉर्मल, पल्स प्रेशर याद रखना, 120 में से 80 को माइनस कर दोगे तो 40 मिलीमीटर पर मरकरी, ये इसका पल्स प्रेशर होता है ह्यूमन हार्ट का, ये ह्यूमन बॉडी का, ठीक। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट इज, हाँ, यहाँ पर ECG के बारे में बताया, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, ठीक है। और यहाँ पर जो वेव्स हैं उनके बारे में बताया आपको, P Q, Q R S और एस टी। और भी, और भी यहाँ पर वीन्स होती हैं, ठीक है, और भी Circulatory System यहाँ चलता है, ठीक है, वो अभी के लिए इम्पोर्टेंट नहीं है, बाद में आप लोग पढ़ोगे, ठीक है। जैसे कि एक Circulatory System इधर भी चलता है, किधर, जैसे हिपैटिक पोर्टल सिस्टम बोलते हैं, कहाँ कहाँ चलता है वो, इंटेस्टाइन, लीवर और वीना केवा के बीच में। यानी कि आप देखते हो इंटेस्टाइन में जो भी न्यूट्रिशन बना वो सब हमने पढ़ा है कि जो भी हम खाना खाते हैं वो सब किधर जाता है, डाइजेस्टिव सिस्टम की वीडियो देख कर आ रहे हो आप लोग, कहाँ चला जाता है जो भी हम लोग खाना खाते हैं, that food we intake, small intestine. और स्मॉल इंटेस्टाइन में कुछ विलाई होते हैं and villi are connected with blood vessel, ये बताया था, है ना। और ये वाला जो फिर ब्लड वेसल कहाँ जाएगी, ये जो ब्लड वेसल है ये ब्लड वेसल कहाँ जाएगी, लीवर में। लीवर से, लीवर से ये कहाँ जाएगा, लीवर से सुपीरियर और inferior vena cava, superior vena cava, inferior vena cava, ठीक है। यहाँ से आप देखोगे हार्ट में आ ही चुका है, हार्ट से फिर rest part of the body. तो ये एक तरह का सर्कुलेशन होता है जिसे हिपैटिक सर्कुलेशन, मत याद रखना इसे, अभी नहीं भी याद रखोगे तो चलेगा, ठीक है। एक सर्कुलेशन हाइपोफिजियल पोर्टल वीन का होता है, दैट इज फ्रॉम, uh, हाइपोथैलेमस से जो भी चीज़ें जाती हैं, जो भी हार्मोन्स जाते हैं वो एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड तक वो जाते हैं थ्रू हाइपोफिजियल पोर्टल वीन। एक होती है रीनल पोर्टल वीन, ठीक है। ये सब अभी के लिए याद रखना ज़रूरी नहीं है, बस आपको कौन सा सर्कुलेशन याद रखना है, डबल सर्कुलेशन, ठीक है, ठीक है, ओके। तो वही तो मैं बोल रहा हूँ, ये सब बुक में नहीं मिलेगा, ठीक है, ये याद मत रखना, ठीक है। आपको अब क्या याद रखना है, लास्ट डिसऑर्डर्स के बारे में याद रखना है। कभी मैंने क्या बताया था आपको, नॉर्मल बीपी कितना होता है, 280 नहीं होता, अरे कभी भी ऐसा, फिर वो बोल रही है 120 से 80 से नहीं बोलते, क्या बोलते हैं? 120 by 80 M M H G. Is it okay Sonam? क्या बोलोगे? 120 बाई 80, ठीक है। अब 120 बाई 80 तो नॉर्मल है। अगर मान लो क्या हुआ, बीपी थोड़ा इंक्रीज कर गया, 140 तक आ गया, 90 आ गया या उससे ऊपर आ गया, तो क्या बोलोगे? बीपी इंक्रीज हुआ है या डिक्रीज हुआ है? इंक्रीज हुआ है। ऐसे कंडीशन को क्या बोला जाता है? हाइपरटेंशन। क्या बोलते हैं? हाइपरटेंशन, ठीक है, हाइपरटेंशन बोलते हैं। हाइपरटेंशन से क्या हो सकता है? हार्ट और किडनी फेलियर। हाइपरटेंशन से क्या हो सकता है? हार्ट और किडनी फेलियर, जिसकी वजह से स्ट्रोक बोलते हैं, हार्ट कार्डियक स्ट्रोक आ गया है, हार्ट अटैक आ गया है, वो आ सकता है। समझ आया? बीपी हाई होने की वजह से। एक और प्रॉब्लम होती है जिसे बोलते हैं हाइपोटेंशन। हाइपोटेंशन मतलब 120/80, यानी कि 120/80 मिलीमीटर पर मरकरी नॉर्मल वैल्यू है ब्लड प्रेशर का। अगर इससे डिक्रीज हो गया, डिक्रीज, डिक्रीज हो गया यानी कि 110/60 के भी और भी नीचे जाने लग गया है, तो क्या बोलोगे? बीपी क्या हो गया, ज़्यादा बढ़ गया है या कम हो गया है? And such situation is known as hypotension. क्या बोलते हो इसे? हाइपो, हाइपरटेंशन का मतलब होता है बीपी का इंक्रीज करना, हाइपर, हाइपोटेंशन का मतलब होता है बीपी का decrease. Hypertension increase, hypotension decrease, याद रखना। चलो, हाइपो और हाइपरटेंशन क्लियर है हम लोगों को। अब हम बढ़ते हैं आगे आर्टेरियोस्क्लेरोसिस पर, ठीक है। आर्टेरियोस्क्लेरोसिस, चक्कर आके गिर जाएगा इंसान, ठीक है। अब एक बार एनसीईआरटी नहीं, बेहोश हो जाएगा, अनकॉन्शियस हो जाएगा, और कुछ नहीं होगा। मतलब क्या, अनकॉन्शियस ही हो गया है वो, और क्या चाहते हो तुम? एनसीईआरटी अगर हम देखें तो यहाँ देखो डबल सर्कुलेशन दिखा रहा है। अब ये समझ आ रहा होगा डायग्राम आप लोगों को, है ना।
देखो हाइपरटेंशन बता दिया, दोबारा क्या बताना है इसमें, क्या नहीं समझ आया ये बताओ। ये सब है, यहाँ से ये देखो एक सर्कुलेशन जो है वो हार्ट और लंग्स के बीच में, एक सर्कुलेशन लंग्स हार्ट और बॉडी पार्ट्स के बीच में है, तो दो सर्कुलेशन चल रहा है कि नहीं चल रहा है? ये ऊपर वाली सर्कुलेशन को पल्मोनरी सर्कुलेशन, नीचे वाली को सिस्टमिक सर्कुलेशन बोलते हैं। डबल सर्कुलेशन बोल सकता हूँ दोनों को मिला के, क्या दिक्कत है इसमें? हाइपरटेंशन देखो, हाइपरटेंशन बता दिया और हाइपोटेंशन भी बता दिया। अब आता है आर्थ्रोस्क्लेरोसिस या कोरोनरी आर्टरी डिजीज या आर्टेरियोस्क्लेरोसिस, ये सब पढ़ना है, ठीक है। ये देखते हैं, दोबारा चलते हैं अपने नोट्स पर। लुक, ऐसे जाती हैं ब्लड वेसल्स, ठीक है। क्या जाती हैं? ये जाती हैं ब्लड वेसल। मान लो ये क्या है, ब्लड वेसल्स जाती हैं। अब कभी-कभी क्या होता है, लोगों को लोगों को बर्गर, पेटीज, मोमोज, ठीक है, ये पिज़्ज़ा, ये सब चीज़ें खाना क्या है बहुत पसंद है तुम लोगों को, नहीं पसंद है बताओ? बहुत पसंद है ये सब खाना भैया, हमको तो बहुत पसंद है, है ना। अब इसमें क्या होता है, इसमें ये होता है, समोसे में से देखो आप कभी, क्या समोसे तलते वक्त ऐसा होता है कि भाई उसने क्या किया, मान लो एक बड़ी सी कढ़ाई होती है उसके पास, है ना, और उस कढ़ाई में क्या कर रहा है वो, मान लो बीस समोसे एक साथ तल रहा है, राइट। अब क्या हुआ, जब वो बीस समोसे एक साथ तल चुका है, फिर क्या करेगा, फिर उसने क्या किया, जो अलग से बने हुए बीस समोसे थे, क्या किए, उसी में डाल दिए, समझ आया, उसी में डाल दिए, ठीक है, ऑलरेडी। फिर क्या हुआ, चलो ठीक है, एक दिन उस समोसे वाले का रेडी चला। अब अब क्या हुआ, वो कढ़ाई में जो ऑयल था वो तो बचा ही हुआ था, कि वो ऑयल खत्म हो जाता है क्या, वो जो उसकी कढ़ाई में ऑयल होता है, पूरा कढ़ाई का ऑयल बचा होता है। फिर वो क्या करता है, अगले दिन भी आता है, उसको रख लेता है, है ना, उसको कोई कैन वैन में या किसी कंटेनर में रख लेता है, और अगले दिन जब वो आता है तो अगले दिन उसी ऑयल को कंटेनर से निकालता है और फिर कढ़ाई में डालता है, फिर उसको गर्म करता है और फिर उसी ऑयल से क्या करता है, उसी ऑयल से समोसे तलता है। ये चीज़ कुछ नई बताई है या आप लोगों ने ऑब्जर्व की है या नहीं की है, बताओ। होता है ऐसा, नहीं होता है?
होता है, होता है, होता है, ठीक है। अब, अब ये बहुत खतरनाक चीज है, क्यों? ये वाला जो फैट जनरेट होगा ना, अब ये वाला जो फैट है विच इज लीथल, ये जानलेवा फैट होता है। क्यों? क्योंकि ये वाला फैट क्या करेगा, आपके जो ब्लड वेसल्स हैं, इन ब्लड वेसल्स में जमना शुरू हो जाता है, समझ रहे हो? अगर अब देखो पहले क्या हुआ करता था, पहले तो ये ब्लड वेसल जब आप कोई फैटी चीज़ ऐसा नहीं खाते थे, समोसे वगैरह, तो क्या होता था, ये, ये क्या सीधा सीधा ब्लड आराम से मूव करता था, इसमें प्लाज्मा, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी जो भी है सब इजीली मूव करता था, पूरा फ्लो बिल्कुल फास्ट फास्ट मूव करता था, बहुत सही सही मूव करता था, ठीक है, नॉर्मल रेट से मूव करता था। अब क्या हुआ, अब ये हुआ कि यहाँ पर फैट सेल्स जमने लग गए इस तरह से, इस तरह से, धीरे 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 धीरे। अब ऐसा तो नहीं है कि एक ही दिन में ये जमने लगेंगे। आप कब से समोसे खाते हुए आ रहे हो भैया? जब से होश संभाला है तब से समोसे बर्गर ये सबसे गुजारा चल रहा है हम लोग, क्यों? तो ये देखो यहाँ पर देखो क्या जमने लगा है, फैट सेल्स जमने लगे ब्लड वेसल्स में। इससे क्या देखोगे, क्या अब वो जो आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और वो जो एक्चुअल ब्लड है उसको मूव करने के लिए कम जगह मिलेगी या ज्यादा जगह मिलेगी? क्योंकि फैट डिपॉजिट हो चुका है यहाँ पर। तो जब वो कम जगह मिलेगी तब वो क्या करेगा, कम जब जगह मिलेगी तब अ-, अब मैं क्या करता हूँ, मान लो मैंने क्या किया, पाइप के आगे कोई मोटर वाली पाइप होती है, उसके आगे अगर अंगूठा लगा देता हूँ, देखते हो प्रेशर कितना तेज भागता है। ये देखा है आप लोगों ने? हाँ, याद आ रहा है कुछ कुछ? यानी कि जब भी आप सरफेस एरिया कम कर दो ये, ठीक है, तो क्या होता है, प्रेशर बढ़ जाता है। बढ़ता है कि नहीं बढ़ता है? यहाँ भी अब ब्लड प्रेशर इस केस में जब फैट डिपॉजिट यहाँ होने लगा है और जगह कम हो गई है तो प्रेशर बढ़ेगा या घटेगा? ब्लड प्रेशर बढ़ेगा। समझ आया? अब मैं क्या बोल रहा हूं, इसने क्या किया, यहां पर जो फैट सेल्स होते हैं ना, इस तरह से जम जाते हैं यहाँ पर, ठीक है। और क्या होता है, जैसे मान लो ये आरबीसी है, आरबीसी इससे, अब आरबीसी आ रहा है तो वो तो उसका तो रास्ता ही यही है, बीच में ये पत्थर की तरह फैट सेल आ गया है, तो वो आरबीसी इससे टकराएगा कि नहीं टकराएगा? जब आरबीसी इससे टकराएगा तो फैट सेल्स उछल जाएगा ऐसे, ठीक है, ऐसे उछल जाएगा। और यहाँ वो जब उछलेगा, उड़ेगा यहाँ से, जो चिपका हुआ था इस लेयर से, इस लेयर से जब ये चिपका हुआ था इस वाली लेयर से, तो वो जैसे उठेगा ना तो साथ के साथ इस वेसल की लेयर को भी लेकर उठेगा, जिससे कि इंटरनल ब्लीडिंग होना शुरू हो जाएगी। क्या होना शुरू हो जाएगी? इंटरनल ब्लीडिंग होना शुरू हो जाएगी in the vessel, in the blood vessel. और जब इंटरनल ब्लीडिंग होती है, जब भी हमारे बॉडी में कहीं भी कोई ब्लीडिंग हो, तो नॉर्मल मैकेनिज्म क्या है हमारी बॉडी का?
नॉर्मल मैकेनिज्म ये कहता है जब भी कोई ब्लीडिंग हो तो उस ब्लड को क्या करवा दिया जाता है? Very good, clotting. ये तो, ये तो नॉर्मल मैकेनिज्म है, लेकिन क्या यहाँ पर ब्लड की क्लॉटिंग होनी चाहिए थी क्या? यहाँ पर वो क्लॉक बनना चाहिए था। अब यहाँ पर क्या बन जाएगा? वो क्लॉक बन जाएगा, ठीक है, यहाँ पर वो क्लॉक बन जाएगा, जिससे आप देखोगे ब्लड एक तरह से, पहले तो हाइपरटेंशन वाली दिक्कत हो रही थी, बीपी हाई हो रहा था, अब क्या हो गया? अब तो ब्लड जा ही नहीं पा रहा आगे। क्या ब्लड जा पा रहा है आगे? नहीं। अब मान लो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टरी थी, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टरी थी जिसमें ब्लड जो है वो आगे नहीं पहुंच पा रहा, ब्लड सप्लाई नहीं हो पा रहा, बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गन, और उस इंपॉर्टेंट ऑर्गन का क्या नाम था? हार्ट। वो आर्टरी जो हार्ट को ब्लड सप्लाई करती है। अब भाई आप सुनो, सभी को, अ, एनर्जी और ऑक्सीजन ये सब कौन ला कर देता है? सभी टिश्यूज़ को ब्लड ला कर देता है, है ना। न्यूट्रिएंट्स वगैरह कौन ला कर देता है? ब्लड ला कर देता है। तो हार्ट को काम करने के लिए भी किसकी ज़रूरत पड़ती होगी? हार्ट को काम करने के लिए भी ब्लड की ज़रूरत पड़ती होगी। तो अब सवाल ये अगर आपसे पूछे कि हार्ट को ब्लड कौन सी आर्टरी देती है, तो आपको क्या बोलोगे? कोरोनरी आर्टरी देती है। और मैंने क्या बोल दिया? ओहो, कोरोनरी आर्टरी में ही क्लॉक बन गया है, जम गया है, यहाँ पर रास्ता ही बंद हो गया। तो क्या ब्लड कोरोनरी आर्टरी से हार्ट, हार्ट में जा पाएगा? बताओ, क्या, क्या इस केस में हार्ट फेलियर होगा या नहीं होगा? इसी, इसी सिचुएशन को क्या बोलते हो आप? आर्ट्रियोस्क्लेरोसिस। क्या बोलते हैं? आर्ट्रियोस्क्लेरोसिस, ठीक है। देखो, calcium ion deposition in tunica media of vessel decreases elasticity and occur due to ageing, ठीक है। जैसे जैसे धीरे धीरे एज बढ़ती रहेगी, ठीक है, वैसे वैसे ये और उसके होने के चांसेस है। आर्थ्रोस्क्लेरोसिस क्या होता है, जिसे कोरोनरी आर्टरी डिजीज भी बोलते हैं। कैल्शियम, कैल्शियम और फैट का डिपॉजिट होना कहाँ पर? आर्टरी में, कोलेस्ट्रॉल, फाइब्रस टिश्यू। अब ये कैल्शियम कहाँ से आ गया बताओ? कैल्शियम क्यों लिख रहा है यहाँ पर? हाँ Preeti, coagulation occurs outside the body, लेकिन ये कहीं लिखा नहीं है कि कोगुलेशन आउटसाइड द बॉडी ही होगा। यहाँ पर इनसाइड क्यों हो रहा है? क्योंकि ब्लीडिंग हो रही है इन द ब्लड, ब्लड वेसल, और जब ब्लीडिंग हो तो कोगुलेशन होता है, ठीक है। यहाँ हिपैरिन भी कुछ नहीं कर पाएगा। और कैल्शियम डिपॉजिट क्यों हो रहा है आप मुझे बताओगे?
भाई आप लोगों ने सुना है, मैंने बताया था कि कोगुलेशन में याद करो कैल्शियम बहुत हेल्पफुल है। हाँ राइट। अच्छा चलो ये सभी को समझ आ गया। देखो कई सारी डिजीज कंडीशन हमने डिस्कस की, हाइपरटेंशन, हाइपोटेंशन, आर्टेरियोस्क्लेरोसिस, आर्थ्रोस्क्लेरोसिस। आर्टेरियोस्क्लेरोसिस और आर्थ्रोस्क्लेरोसिस में ये डिफरेंस है कि आर्टेरियोस्क्लेरोसिस में क्या देखते हो आप, tunica media of the vessel में हमें कैल्शियम डिपोजिशन देखने को मिलता है। वहीं आर्थ्रोस्क्लेरोसिस में, जिसे कोरोनरी आर्टरी डिसीज भी बोलते हैं, वहां पर क्या होता है, फैट और कैल्शियम दोनों का, कोलेस्ट्रॉल का और फाइब्रस टिश्यू का, ये सब का डिपॉजिट होता है। तो कौन सा ज्यादा खतरनाक है, आर्थ्रोस्क्लेरोसिस। ठीक है, फिर आती है एक दिक्कत जिसे बोलते हैं एंजाइना पेक्टिस, पेक्टोरिस, एंजाइना पेक्टोरिस। अब ये एंजाइना पेक्टोरिस क्या है, एक्यूट चेस्ट पेन। ठीक है, हल्का हल्का सीने में दर्द होना, उसे क्या बोलते हो आप, chest pain, due to insufficient oxygen supply. अगर हार्ट को सफिशिएंट ऑक्सीजन का सप्लाई नहीं होगा तो क्या वो काम कर पाएगा? नहीं कर पाएगा ना। हेलो, क्या वो काम कर पाएगा हार्ट? तो जब हार्ट को सफिशिएंट ऑक्सीजन का सप्लाई नहीं मिलता है तब आप बोलते हो एक्यूट चेस्ट पेन हो रहा है, और जिसे देखते हैं हम लोग एंजाइना पेक्टोरिस। ठीक है, common in mid age elderly people, restricted blood flow जब होता है, and pain extend till the left arm. देखा है कभी? अब वो आप बॉलीवुड की मूवी देखते हो तो वो क्या करते हैं, लेफ्ट आर्म को वो दबा लेते हैं जब भी कोई किसी को हार्ट अटैक वाला सीन दिखाना होता है। देखा है, देखा है? और, और गिर जाते हैं। सेम चीज उसी को बोलते हो आप। अब बोल रहा है congestive heart failure, ineffective heart failure का क्या मतलब है? अगर blood heart, heart blood pump नहीं कर पा रहा, heart is ineffective in pumping, ठीक है, पंप नहीं कर पा रहा है, तो हार्ट लंग्स भी सिकुड़ जाएंगे साथ के साथ, तो इसे क्या बोलोगे, हार्ट फेलियर। हार्ट का काम क्या होता है, पंपिंग ऑफ ब्लड। अगर वो पंपिंग ही नहीं कर पा रहा है ब्लड का तो क्या बोलोगे आप, हार्ट फेलियर। क्लियर है? हाँ जी। आगे आता है हार्ट अटैक। तो आपको यहाँ डिफरेंस समझना पड़ेगा, what is the difference between heart failure and heart attack. Heart failure का मतलब ब्लड पंप नहीं कर पा रहा है हार्ट, काम नहीं कर पा रहा है। यहाँ हार्ट अटैक का क्या मतलब है, डैमेज हो चुका है किसी तरह के हार्ट मसल्स में। क्यों? क्योंकि सफिशिएंट ऑक्सीजन नहीं मिला। और हार्ट अटैक किस केस में आ सकता है, अभी अभी हमने पढ़ा ये वाली सिचुएशन जो देखी थी, नहीं नहीं नहीं, ये वाली सिचुएशन, हाइपरटेंशन तो एक सिम्टम है, ये वाली सिचुएशन जो देखी थी हमने कोरोनरी आर्टरी डिजीज वाली, याद है? अभी अभी आर्थ्रोस्क्लेरोसिस वाली देखी थी। इस केस में हार्ट अटैक आएगा कि नहीं आएगा? क्यों? क्योंकि ब्लड नहीं पहुंच पाया, लेस ब्लड सप्लाई हो रहा है हार्ट मसल्स को, जिससे हार्ट मसल्स डैमेज हो चुके हैं, ठीक है। Mostly due to coronary thrombosis, thrombosis भी बोलते हैं इसे, which is the which the help with the help of platelet derived growth factor. Platelet भी यहाँ अटैच हो जाएंगे, याद है। इसको ट्रीट कैसे किया जाता है? एस्पिरिन, स्ट्रेप्टोकाइनेज, CABG। ये याद नहीं भी रखोगे तो चलेगा, बस आपको ये पता होना चाहिए कि हार्ट अटैक और हार्ट फेलियर में क्या डिफरेंस है। इसे हार्ट अटैक को मायोकार्डियल इन्फार्क्शन भी बोलते हैं, स्ट्रोक भी बोलते हैं। स्ट्रोक मैंने बता दिया था शुरू में ही। समझ आई सारी disease condition, hypertension, hypotension, arteriosclerosis, atherosclerosis जिसे CAD भी बोलते हैं, angina pectoris, acute chest pain, congestive heart failure, ठीक है, heart failure and heart attack. Heart attack को मायोकार्डियल इन्फार्क्शन भी बोलते हैं और स्ट्रोक भी बोलते हैं। हाँ बोलो। हम्म हम्म हम्म, हम्म। हाँ, वो ब्लड पंप कहाँ से कर पाएगा ब्लड? मतलब हार्ट अपना काम नहीं कर पा रहा है, वो बीट नहीं कर रहा है, और अगर हार्ट बीट नहीं कर रहा है तो आप उसे बोलोगे हार्ट फेलियर। पंप नहीं कर पा रहा है ब्लड, यानी कि हार्ट को क्या, किसको ब्लड देना था? लंग्स को ब्लड देना था, पंप ही नहीं करेगा, कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन ही नहीं होगा, तो क्या इधर ब्लड जाएगा? तो इसे हार्ट फेलियर बोलोगे या हार्ट अटैक बोलोगे? फेलियर। अब मैं क्या बोल रहा हूं, हार्ट है ये, अगेन ये हार्ट है, यहां से कोरोनरी आर्टरी थी, कोरोनरी आर्टरी के यहां पर वो थ्रोम्बोसिस हो गया इस तरह से, यही काम करना, यही क्या हो गया, यहां तक ब्लड ही नहीं पहुंच पाया, ठीक है। तो इसे क्या बोलोगे? हार्ट मसल डैमेज हो गए। हाइपरटेंशन तो होगी, हाइपरटेंशन तो शुरुआत में हो गई, हार्ट अटैक डैमेज हो जाएगा हार्ट मसल। समझ आया? I hope it is clear. और इस।